हेलो गाइस, इस वीडियो के अंदर हम जिसको भी unity के अंदर Vuforia इंजन को इंस्टॉल करने में या इंपोर्ट करने में एरर आ रही है, इसका सॉल्यूशन हम देखेंगे। अभी आप जो Unity का 2020 Version यूज़ कर रहे हो और यहाँ से आप राइट क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको Vuforia इंजन का ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो आपको डिफरेंट तरीके से इसको इंपोर्ट करना पड़ेगा। इसके लिए फर्स्ट आप अपना ब्राउज़र ओपन करें। ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे आप library.vuforia.com में एंटर हो जाए। इसके अंदर आप Unity पर क्लिक करें। इसके अंदर आप adding Vuforia engine to the Unity project पर यहाँ पे ये जो है इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस मिल जाएंगे इंपोर्ट करने के। यहाँ पे मैं सिलेक्ट करता हूँ सेकंड वन। यहाँ से आप डाउनलोड कर ले पैकेज को। यहाँ पे आप सिलेक्ट कर ले और यहाँ पे आप डाउनलोड पर क्लिक करें। थोड़ी ही देर में आपका डाउनलोड कंप्लीट हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट हो जाने के बाद इसको आप डेस्कटॉप पर रख दे, इसको आप एक्सट्रैक्ट कर ले। ओके, ये डेस्कटॉप पर एक्सट्रैक्ट हो गया। वापिस आप जो अपना Unity का प्रोजेक्ट है उसको आप ओपन कर ले। यहाँ पे आप विंडो टैब पर क्लिक करें और यहाँ पे पैकेज मैनेजर के अंदर यहाँ पे आपको ओपन होने में शायद एक से दो मिनट लग सकता है। यहाँ पे आप प्लस साइन पर क्लिक करें और फर्स्ट जो है हमारा ऐड पैकेज फ्रॉम डिस्क, उसके ऊपर क्लिक कर ले और यहाँ से आप डेस्कटॉप सिलेक्ट कर ले। जो हमारा पैकेज है इसको आप ओपन करें। यहाँ पे आपको पैकेज डॉट जेसन फाइल मिल जाएगी, उसको आप सिलेक्ट करें और यहाँ पे आप ओपन पर क्लिक कर ले। तो थोड़ी देर में जो आपका पैकेज है वो Unity के अंदर इंपोर्ट हो जाएगा। इंपोर्ट हो जाने के बाद यहाँ पे लिस्ट पे आप Vuforia इंजन का ऑप्शन यहाँ से देख पाओगे। जो नहीं दिख रहा है आपको तो थोड़ी देर में आप रिफ्रेश कर लो या फिर आप Unity को रिस्टार्ट कर लो। Vuforia इंजन यहाँ पे आ जाने के बाद यहाँ पर आप क्लिक करें।
यहाँ पे आप सी अदर वर्जन पर क्लिक करें तो यहाँ पे आपको जो पुराने सब वर्जन है वो यहाँ से आपको मिल जाएंगे। अब तक का vuforia का जो स्टेबल वर्जन था वो 9.2.7 था, उसके ऊपर आप क्लिक करें। अभी हमारा जो वर्जन है वो 9.3.3 है। यहाँ पे आप राइट क्लिक करोगे और यहाँ पे आपको vuforia इंजन आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। जो नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आप 9.2.7 पर क्लिक करने के बाद अपडेट कर दे। तो उसमें भी आपको नहीं आ रहा है तो आप डिफरेंट वर्जन सिलेक्ट कर सकते हो। सो गाइस, इस वीडियो के अंदर हमने vuforia का डिफरेंट डिफरेंट जो वर्जन है उसको कैसे unity के अंदर इंपोर्ट किया जाता है वो हमने देखा। So I will end up this video over here. Will see you in the next video.